Ajay Devgn और kajol Bollywood के पावर कपल कहलाते हैं। दोनों ही अपने दौर में सुपरस्टार रहे हैं। Ajay Devgn तो आज भी सुपरस्टार है, वहीं kajol 90 के दशक की सबसे सुपरहिट एक्ट्रेस में से एक हुआ करती थी। उनके खाते में बहुत सारी हिट फिल्में हैं और आज भी kajol जो है एक्टिंग की दुनिया में अपना जलवा बिखेर रही हैं। आने वाले दिनों में उनको जो है फिल्म सलाम वेंकी में देखा जाएगा। अजय और kajol की एक ऐसी कहानी हम आपको सुनाने जा रहे हैं जिसको सुनकर आप हंस पड़ेंगे। इस कपल की शादी को 23 साल हो चुके हैं और हाल ही में kajol ने एक इंटरव्यू में बताया कि कैसे वो Ajay Devgn से जब उनकी शादी हुई तो शादी के बाद जो है वो दोनों जो है honeymoon पे गए थे। साल 2000 में ये शादी हुई थी। इनकी शादी को जो है करीब 23 साल हो गए। 99 में इनकी शादी हुई थी और उसके बाद जो है दोनों 2 महीने के वर्ल्ड टूर पे गए थे। ऑस्ट्रेलिया से Los Angeles, Las Vegas, Europe, मिस्र, बहुत सारी कंट्रीज घूमे। लेकिन एक महीने घूमने के बाद Ajay Devgn जो है परेशान हो गए। तो ग्रीस में जब वो पहुंचे तो उनको लगा कि एक सुबह उन्होंने बहाना बनाना शुरू किया कि मेरे सिर में बहुत दर्द हो रहा है, मैं आज घूमने नहीं जा सकता। उनका जो है सिर दर्द बढ़ता ही जा रहा था। दवा देने के बाद भी वो जो है कहीं घूमने नहीं जाना चाह रहे थे। तब kajol ने उनसे पूछा क्या किया जाए। तब उन्होंने कहा कि नहीं, मुझे घर ले चलो, मुझे घर की बहुत याद आ रही है, मैं अब यहाँ पे नहीं रह सकता, मैं परेशान हो गया हूँ, मैं लगातार घूमे जा रहा हूँ तुम्हारे साथ। फिर जो है पूरा उनका जो ट्रिप था वो बुक था, एक महीने का ट्रिप बचा हुआ था और फिर kajol जो है उनके साथ मुंबई लौट आई। kajol को बहुत अफसोस भी हुआ कि वो जो पूरा वर्ल्ड टूर का जो उनका सपना था वो आधा ही रहा, वो पूरा नहीं हो पाया और फिर जो है वो लौट आई। और ये जो कहानी है 1999 की है। उस दौर में जो है kajol ने जब शादी की थी Ajay Devgn से, तब वो Bollywood की टॉप एक्ट्रेस हुआ करती थी। वहीं Ajay Devgn भी पिछले 30 सालों से Bollywood पे छाए हुए हैं। अभी भी उनकी फिल्में जो हैं सुपरहिट होती हैं। अभी भी Ajay Devgn Bollywood के टॉप 10 एक्टर्स में से एक हैं। आज भी बहुत महंगे एक्टर्स माने जाते हैं और Bollywood के सिंघम कहलाते हैं। Ajay Devgn 30 सालों से Bollywood में छाए हुए हैं। वो फिल्में डायरेक्ट भी करते हैं, फिल्में प्रोड्यूस भी करते हैं और फिल्में बनाते भी हैं। फिल्में में बतौर लीड एक्टर वो काम कर ही रहे हैं। आने वाले दिनों में भोला फिल्म को लेकर उनकी बहुत चर्चा हो रही है। वहीं उनकी फिल्म दृश्यम जो है बॉक्स ऑफिस पर कमाल कर रही हैं। Ajay Devgn और kajol जो कह सकते हैं इनका Bollywood करियर तो सफल रहा ही, वहीं इनकी शादी भी Bollywood में आमतौर पे देखा जाए तो बहुत सारे सितारे जो हैं शादी के 10-15 साल बाद या फिर कुछ साल बाद ही दोनों के डिवोर्स की बातें सामने आ जाती हैं। लेकिन इस कपल ने अपनी शादी को बनाए रखना, आपसी प्यार को बरकरार रखा और 23 साल से ज़्यादा इनकी शादी को हो गया। आपको बता दें कि साल 1995 में इस कपल का अफेयर शुरू हुआ था। वो फिल्म थी हलचल, जिसके सेट पर Ajay Devgn के दिल में हलचल मचा गई थी kajol. उस दौरान जो है Ajay Devgn Karisma Kapoor के प्यार में थे और kajol भी Bollywood के किसी और एक्टर को डेट कर रही थी।
दोनों जो है अपने अपने अफेयर्स की चर्चा एक दूसरे के साथ किया करते थे और उसी दौरान दोनों को एक दूसरे का साथ इतना पसंद आने लगा कि पिछला प्यार पीछे छूट गया। जी हाँ, kajol का साथ पाने के लिए Ajay Devgn ने karishma kapoor को धोखा दिया था, तो वहीं अजय के लिए kajol ने अपने बॉयफ्रेंड को छोड़ दिया था। कहा जाता है कि उनका जो उस समय अफेयर जिससे चल रहा था वो कमल सदाना एक्टर थे। तो उसके बाद जो है दोनों ने 4 साल तक एक दूसरे को डेट किया और साल 1999 में जो है इस कपल ने शादी रचाई। इनकी शादी जो है मराठी रीति रिवाज से हुई थी और Ajay Devgn की घर की छत पर यह शादी हुई थी। बहुत ही सिंपल तरीके से शादी हुई थी, लेकिन इस कपल ने जो है अपना हनीमून बहुत ग्रैंड तरीके से मनाने का सोचा था। 2 महीने का वर्ल्ड टूर पे इनको ये दोनों जा गए थे, लेकिन बीच में ही 1 महीने में ही Ajay Devgn जो है अपने हनीमून से ऊब गए और उसके बाद जो है वापस वो जो है अपनी पत्नी को लेकर मुंबई लौट आए थे।